हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एसओएसटी का नया पार्ट सीखने जा रहे हैं, the desert land of india. इसके पहले पार्ट फर्स्ट में हमने इंडिया का पूरा फिजियोग्राफी पढ़ा है और अलग-अलग चैप्टर जो है वो सभी चैप्टर पढ़े हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो आप पहले उनको जाके देख लीजिए ताकि आपको ये समझने में काफी इजी होगा। तो चलो शुरुआत करते हैं। The desert land of india. Desert मतलब क्या सबसे पहले तो desert is an unproductive land which may be hot और कोल्ड। मतलब क्या है, डेजर्ट एक अनप्रोडक्टिव लैंड रहती है। अनप्रोडक्टिव मतलब क्या, जहाँ पे कुछ भी, अ, उपजाऊता नहीं रहती है, जमीन की जो उपजाऊता रहती है वो कुछ भी नहीं रहती है, मतलब वहां पे पेड़ पौधे काफी कम मात्रा में रहते हैं। ऐसी जमीन को बोलते हैं अनप्रोडक्टिव लैंड। तो ऐसी जो अनप्रोडक्टिव लैंड रहती है वो दो टाइप की रहती है, एक तो हॉट मतलब गर्मी की जगह पे और एक रहती है ठंडी की जगह पे, हॉट और कोल्ड। तो ये दोनों डेजर्ट के टाइप है। डेजर्ट एक तो हॉट डेजर्ट रहता है या तो कोल्ड से कोल्ड डेजर्ट रहता है। तो ऐसे अनप्रोडक्टिव लैंड को बोलते हैं डेजर्ट। और डेजर्ट में दो टाइप, एक हॉट डेजर्ट और एक cold type, cold desert. Hot desert are dry and sandy. Hot desert कैसे रहते हैं? ड्राई एंड सैंडी। और cold desert are icy and dry. तो डेजर्ट में सबसे कॉमन चीज क्या है कि वो ड्राई रहता है, मतलब वहां पे scarcity of, scarcity of water, मतलब क्या है, पानी की बहुत सी कम, बहुत कम मात्रा रहता है, मतलब पानी ज्यादा रहता नहीं है, इसके लिए वो ड्राई रहता है। और अगर हॉट रहा तो हॉट डेजर्ट सैंडी रहता है, और अगर कोल्ड रहा तो कोल्ड डेजर्ट आइसी रहता है, मतलब वहां पे बर्फ रहता है मगर पानी नहीं रहता है। The great Indian desert known as Thar is a hot, dry and sandy land. India में कैसा है, ये थार डेजर्ट यहाँ पे दिखाया गया है। जो डेजर्ट है, हॉट डेजर्ट जो इंडिया में है, उसको कहते हैं थार डेजर्ट। थार उसका नाम है, थार डेजर्ट। वो कैसा है, हॉट है मतलब गर्म है, ड्राई मतलब सूखा है, और सैंडी, सैंडी मतलब रेत है वहां पे बहुत, सैंड मतलब रेत। तो ऐसा ही डेजर्ट है। अभी इस डेजर्ट का लोकेशन क्या है, तो the Thar desert is located in the north western part of Rajasthan. ये कौन सा स्टेट है, हमने पहले भी पढ़ा है, ये है राजस्थान। तो इसका नॉर्थ वेस्ट पार्ट, इंडिया का नॉर्थ वेस्ट और राजस्थान का भी नॉर्थ वेस्ट, यहाँ पे क्या लोकेटेड है, अपना थार डेजर्ट लोकेटेड है। And to west of Aravalli hills, मतलब राजस्थान में यहाँ पे क्या है, अरवली हिल्स है। यहाँ पे देखिए मेरा पेंसिल का पॉइंट जहाँ पे है वहां पे क्या है, अरवली, अरवली रेंज है। हमने पहले भी पढ़ा है यहाँ पे क्या है, अरवली रेंज। तो उसके वेस्ट साइड में क्या है, थार डेजर्ट है। It is an extension of Arabian desert.
यहाँ पे इंडिया के वेस्ट साइड में कौन सी कंट्री है? पाकिस्तान और सभी अरेबियन कंट्रीज आती है। पाकिस्तान के वेस्ट साइड में क्या है? अरेबियन कंट्री, तो वहाँ पे सब डेजर्ट है, उसी का एक्सटेंशन है ये Thar desert. Saudi Arabia, Arabian desert of Saudi Arabia spread into Pakistan as Sindh desert. तो मैंने अभी अभी आपको जो बताया कि वेस्ट में कौन सा है, पाकिस्तान है, सऊदी अरेबिया है, इसी का वो सब जगह पे जो डेजर्ट है उसको बोलते हैं अरेबियन डेजर्ट, और उसी का एक्सटेंशन है पाकिस्तान और सिंध डेजर्ट का भी ये थार डेजर्ट। तो it is a continuity of Arabian desert. Okay, यहाँ तक समझ में आया। अभी हम चलते हैं आगे। यहाँ पे क्लाइमेट कैसा रहता है। सबसे पहले मैंने तो क्या बोला, अगर डेजर्ट ये वर्ड आता है तो क्लाइमेट में सबसे पहले क्या आता है, ड्राई। सबसे पहले आता है ड्राई क्लाइमेट। और अगर वो हॉट डेजर्ट रहा तो फिर हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट, अगर कोल्ड डेजर्ट रहा तो आइसी एंड ड्राई क्लाइमेट। तो यहाँ पे हम क्या पढ़ रहे हैं अभी, थार डेजर्ट। थार डेजर्ट क्या है, हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट, मतलब हॉट डेजर्ट है इसके लिए hot and dry climate. Days record a very high temperature and nights become extremely cold. मतलब डेजर्ट में क्या होता है कि दिन में टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई रहता है, मतलब टेम्परेचर 48 अबव 45 ही रहता है। और जो नाइट रहती है तो रात के समय टेम्परेचर एकदम से डाउन हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? तो आगे दिया हुआ है, this is because sand absorb and loss heat quickly. मतलब क्या है, जमीन, जमीन के ऊपर जो सैंड रहती है वो सैंड क्या करती है कि हीट, मतलब दिन में जो सन रहता है, sun is a great source of heat, तो सन से जो हीट मिलती है वो जल्दी एब्सॉर्ब कर लेता है और जल्दी गर्म हो जाता है, उसकी वजह से टेम्परेचर हाई हो जाता है। वही उसका उल्टा होता है रात में। रात में जैसे ही सनसेट होता है उसके बाद में, अ, जो सैंड रहती है वो हीट भी जल्दी छोड़ देती है, तो उसके वजह से टेम्परेचर बहुत जल्दी नीचे डाउन हो जाता है, तो कोल्ड हो जाता है। ठीक है, उसी तरह से ये तो दिन और रात का हो गया, दिन में टेम्परेचर ज्यादा रहेगा, रात में टेम्परेचर बहुत ज्यादा कम रहेगा। ठीक है, summers are extremely hot and winters are biting cold. इसी तरह से समर्स मतलब जो, अ, धूप का महीना आता है वो टाइम में भी एक्सट्रीमली हॉट रहता है, बहुत ज्यादा गर्म रहता है, और विंटर जो रहते हैं वो विंटर्स में बहुत ज्यादा ठंड पड़ती है, तो biting cold. During summer hot winds called loo blow from the desert region toward the state of Uttar Pradesh and Delhi.
तो क्या होता है, जब समर सीजन आता है तो देखिए यहाँ पे ये डेजर्ट एरिया है, यहाँ पे गर्म ज्यादा होता है, तो ये गर्मी की वजह से यहाँ की जो हवा है वो गर्म हवा यहाँ पे बहने लगती है। कहाँ पे? दिल्ली। दिल्ली कहाँ पे आया? ये यहाँ पे दिल्ली और यहाँ पे उत्तर प्रदेश, ये रीजन में यहाँ की जो गर्म हवा है वो बहती है और उसको क्या कहते हैं? तो उसको लू कहते हैं। ध्यान रखिए, लू, एल डबल ओ लू। ये कहाँ से कहाँ बहती है? ये डेजर्ट रीजन से उत्तर प्रदेश और दिल्ली ये साइड में बहती है। इंक्रीजिंग देयर समर टेम्परेचर, और इसकी वजह से क्या होता है, ये गर्म हवा है तो इसकी वजह से वहाँ की जो टेम्परेचर है वो बढ़ने लगती है। रेनफॉल is, हवा डेजर्ट से वो साइड में क्यों बहती है? क्योंकि हमेशा याद रखिए, हवा जहाँ पे टेम्परेचर ज्यादा रहता है वहाँ से जहाँ पे टेम्परेचर कम रहता है वो साइड में बहती है। इसके वजह से वो डेजर्ट से उत्तर प्रदेश और दिल्ली की तरफ में बहती है, उसको बोलते हैं लू। It is very important term, loo. Rainfall is very scanty. हमने पहले ही पढ़ा डेजर्ट मतलब ड्राई, तो फिर रेनफॉल कैसे होगा? बहुत कम होगा। Less than 25 centimetres per annum, मतलब साल में 25 सेंटीमीटर्स रेनफॉल, ये बहुत ही कम रेनफॉल है। This is because the Aravalli hills do not allow the moisture laden winds to enter the desert. हमने पहले देखा था कि जो, अ, मानसून है, साउथ वेस्ट मानसून, वो पूरे इंडिया में बारिश लेके आता है, तो उसकी जो विंड्स है वो यहाँ पे अरवली रेंज होने की वजह से वेस्ट साइड में जा नहीं पाती है, इसके वजह से यहाँ पे बारिश नहीं होती है। ठीक है, अभी देखते हैं physical features of the desert region. Physical feature मतलब क्या, यहाँ पे लैंडफॉर्म कैसा है, जमीन कैसी है, उसके बारे में जो भी फीचर्स आते हैं उसको फिजिकल फीचर्स बोलते हैं। तो physical features of the desert of desert region. A desert is covered with thick sheet of loose sand. Desert कैसा रहता है? Thin sheet of loose sand, मतलब हमने देखा है रेगिस्तान मतलब क्या है, ये देखिए, ये है जो सैंड रहता है वो सभी सैंड का एक, अ, चादर सरी का पूरा एक थिक, थिक शीट रहता है। Strong wind can sand, strong wind called sand storm. तो देखिए सैंड स्टॉर्म कैसे रहते हैं, बहुत बार पिक्चरों में हम लोग देखते हैं कि रेगिस्तान में ऐसी जब जोर की हवा आती है तब ये पूरा जो भी सैंड रहता है वो हवा में उड़ने लगता है, तो उसको क्या बोलते हैं? Sand storm. Sometimes Blow over the vast stretch of sand and shift it from one place to another. ये जो हवा चलती है उसको रोक, रोकने के लिए जैसे हम आ, दूसरी जगह पे क्या रहता है कि पेड़ रहते हैं तो उसके वजह से हवा को एक रुकावट से पैदा होती है मगर यहाँ पे कुछ रुकावट रहती नहीं है तो बहुत दूर तक हवा ऐसी बहती हुई जाती है और उसका फोर्स भी बढ़ जाता है और उसके अंदर ये सभी जो सैंड पार्टिकल्स रहते हैं जो ये रेत रहती है वो मिक्स होके बहुत दूर तक जाती है। और कई बार तो ऐसा होता है कि एक जगह से ये जो रेत के टीले बोलते हैं अपन मतलब रेत के जो पहाड़ बन जाते हैं वो भी एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट हो जाते हैं। It from one place to another forming small and sand hill called sand dunes. तो मैंने जो बोला कि ये जो रेत के पहाड़ बनते हैं छोटे छोटे उनको क्या बोलते हैं? सैंड ड्यून्स बोलते हैं। ठीक है? These storms are so strong that one can easily get lost in them. मतलब ये जो सैंड स्टॉर्म्स होते हैं ये इतने बड़े बड़े होते हैं कि इसमें कोई भी आदमी गुम हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे आइडेंटिफाई करने के लिए कुछ भी नहीं रहता है, पेड़ भी दूर दूर तक नहीं दिखते हैं, कुछ वाटर बॉडी भी दूर दूर तक नहीं दिखती है, तो एक आइडेंटिफिकेशन कुछ भी नहीं रहता है। और जो रेत के ये सैंड ड्यून्स होते हैं वो भी शिफ्ट हो जाते हैं, तो आदमी इजीली गुम होने का चांस रहता है। अभी ये देखिए, crescent shape sand dunes are called barchan. ये जो सैंड ड्यून रहते हैं ये दो टाइप के रहते हैं, एक तो क्रिसेंट शेप, क्रिसेंट शेप मतलब क्या है, एक ऐसा सी शेप रहेगा सैंड का, ये जो सैंड ड्यून है उसका ऐसा सी शेप अगर रहा तो उसको बोलते हैं barchan. And long ridge shape dunes called sable dunes, मतलब ऐसे खड़े अगर ड्यून्स दिखाई दे तो उसको बोलते हैं sable dunes. Barchan barchan sand dunes are not permanent. जो बारचन सैंड ड्यून्स रहते हैं वो परमानेंट नहीं है, मतलब वो एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होते रहते हैं। Rainfall is very rare but when it rains it is heavy downpour forming lakes in depression. यहाँ पे क्या है, पहली बात तो रेनफॉल होता नहीं है, और अगर रेनफॉल भी हुआ तो वो बहुत ज्यादा होता है। डाउनपोर बोला गया है, हेवी डाउनपोर मतलब आ, हम जो बोलते हैं ढक फुटी वगैरह जैसा आ, प्रकार होता है वो होता है, मतलब बहुत ज्यादा हेवीली रेनफॉल होता है और तुरंत होके तुरंत गायब। यहाँ पे एक अगर आपको याद करना है तो सिंपल सी बात है कि रेगिस्तान मतलब डेजर्ट जहाँ पे भी आया तो यहाँ पे जो भी चीज हो वो बहुत ज्यादा होती है। अगर हीट है तो बहुत ज्यादा हीट, ठंड है तो बहुत ज्यादा ठंड, रेनफॉल है, रेनफॉल पहले तो होता नहीं है, जब भी होता है बहुत ज्यादा रेनफॉल। ये बात याद रखो, क्लाइमेट पूरा का पूरा समझ में आ जाएगा। When the temperature rises Water evaporates leaving a lake of salt behind. मतलब अगर समझो बारिश हो गई और पानी कहाँ पे जमा हो गया तो उसके बाद में बारिश तो ज़्यादा रु-, देर रुकने वाली नहीं है। थोड़ी देर बाद जब, अ, बारिश चली जाएगी तब पानी का इवेपोरेशन शुरू हो जाता है। इवेपोरेशन आपने साइंस में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो आप साइंस के वीडियो भी देखिए, उसमें आपको समझ में आ जाएगा। तो फिर जो लेक रहता है उसके ऊपर क्या आ जाता है, जमीन से साल्ट जो होता है, नमक सरी का पूरे लेक में जमा हो जाता है। Sambhar lake is one such salt lake of the desert region. Sambhar lake क्या है, एक लेक है, एक वाटर बॉडी है लेक, ये डेजर्ट रीजन में है। There are few temporary streams and rivers form due to rainfall, but they disappear in the sand. यहाँ पे क्या है, बहुत कम स्ट्रीम्स है, मतलब क्या, जैसे नदी है वैसे बहुत कम दिखने को मिलेगी, और वो भी, अ, रेनफॉल कम होने की वजह से ज़्यादा बहने वाली नदियाँ यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। The only seasonal river that crosses the sandy desert is Luni river. यहाँ पे सिर्फ लूनी रिवर ऐसी है जो कि यहाँ पे बह सकती है, वो भी सीजनल है, परमानेंट रिवर नहीं है। Which join the Arabian Sea through the Rann of Kutch. Rann of Kutch is a part of Rajasthan and Gujarat. In the state of Gujarat, well are dug at place where underground water is found. जहाँ पे अंडरग्राउंड पानी मिल सकता है, पानी के बिना तो रहना मुश्किल है, इसके लिए ऐसी जगह पे जहाँ पे पानी मिल सकता है ऐसी जगह पे कुएँ खोदे जाते हैं। वेल मीन्स कुआँ। They are protected from sandy storm by making high walls around them. पहले ही हमने देखा है कि जब, अ, ये सैंड स्टॉर्म्स होते हैं तो, अ, काफ़ी उसके ऊपर, अ, सैंड बह के आ सकती है, तो कुआँ भी समझो फिर से रिफिल होने का चांस रहता है या फिर कुआँ, अ, वैनिश होने का चांस रहता है। तो ऐसा हो ना पाए इसके लिए उसके अराउंड क्या करते हैं, एक ऊंची ऊंची दीवारें बना दी जाती है। Such area in the desert where water is found and agriculture is carried out are called oasis. ये देखिए ओएसिस का एक, अ, पिक्चर यहाँ पे दिया हुआ है। ओएसिस मतलब क्या है, इसको क्या बोलते हैं, ओएसिस। ऐसे पूरे रेगिस्तान में अगर कहीं पे पानी मिल गया और वहाँ पे अगर एग्रीकल्चर लैंड डेवलप हो सकती है तो ऐसे एरिया को बोलते हैं oasis. Vegetation is very rare in a desert. कुछ भी यहाँ पे उग पाना ये काफ़ी मुश्किल रहता है। ओनली कैक्टाई, कैक्टस का जो प्लूरल फॉर्म होता है उसको कैक्टाई बोलते हैं। Babul trees, date palm and thorny bushes. Thorny bushes मतलब छोटी छोटी बुश जो रहती है, झाड़ी जिसको हम बोलते हैं, वो है thorny bushes can be seen in the desert area.
तो ये हम यहाँ पे देख सकते हैं। कुछ ज़्यादा वेजिटेशन यहाँ पे देखने को नहीं मिलता है, ट्रीज बड़ी बड़ी देखने को नहीं मिलेंगी, बस ट्रीज कौन सी, बबूल और डेट पाम और छोटी छोटी थॉर्नी बुशेस और कैक्टाई, बस यही नाम याद करने हैं। इसके अलावा यहाँ पे कुछ भी नहीं रहता है। तो अगला पार्ट हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो आप ये वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपके कोई भी क्यूरी रहती है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.